Hello everyone, तो आज की जो रीडिंग है ये हम करने वाले हैं कि आज सुबह आपके जो पार्टनर है वो क्या फील कर रहे हैं आपके लिए, ठीक है। रीडिंग का टॉपिक यही है। ध्यान रखिएगा कि ये रीडिंग एक जनरल रीडिंग होगी, कलेक्टिव रीडिंग होगी, और जिनके साथ भी रीडिंग रेजोनेट करती है चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना। जो भी मेरे व्यूवर्स हैं, मुझे पता है आप लोग समझदार हो, आप लोग जानते हो कि दी कलेक्टिव रीडिंग ही करती हैं, तो ज़्यादा सीरियस नहीं लोगे, क्योंकि देखो सीरियस लेने का कोई मतलब नहीं बनता है, क्योंकि हम एक किसी एक की तो रीडिंग नहीं कर रहे हैं। आप अपनी पर्सनल रीडिंग लेते तो सिर्फ मैं आपकी एनर्जीज को पिक करती है ना, लेकिन यहाँ पे हम लोग ग्रुप में रीडिंग कर रहे हैं तो ग्रुप वाली एनर्जी आएगी, है ना। तो कुछ बातें आपसे रेजोनेट करेगी, कुछ बातें रेजोनेट नहीं करेगी। रेजोनेट नहीं करती तो छोड़ दीजिए बाकियों के लिए, है ना। जो रेजोनेट करती है आपके लिए है ये, है ना। सो आई होप आप लोग समझ गए होंगे अब। <laughs> तो चलिए अब हम बिना किसी देर के करते हैं रीडिंग को स्टार्ट। देखते हैं कि आपके जो पार्टनर हैं वो आज सुबह सुबह क्या फील कर रहे हैं आपके लिए, ठीक है। ओके, चलिए देखते हैं कार्ड्स में। गाइड करें एंजल्स, यूनिवर्स, एंसेस्टर्स, गाइड करें। ओके, गाइड करें एंजल्स, यूनिवर्स, एंसेस्टर्स, गाइड करें। ओके, नाइस। ओके, ठीक है, चलिए देखते हैं क्या कार्ड्स निकल के आते हैं आप लोगों के लिए, क्या फीलिंग्स रही हैं आज सुबह सुबह उनके पार्टनर की। ये देखिए कार्ड्स कभी-कभी इतने ज़्यादा आते हैं ना कि हम ले नहीं पाते हैं। कभी-कभी एनर्जीज हाई होती हैं, कभी-कभी एनर्जीज लो होती हैं। ओके, ठीक है। Bottom of the deck, ace of swords. Wow, बहुत ही प्यारा सा कार्ड है, बॉटम ऑफ द डेक। हम्म, फीलिंग काफ़ी अच्छी है। रिलेशनशिप में सक्सेस चाहिए आपके पार्टनर को, रिलेशनशिप में न्यू बिगनिंग चाहिए, चाहे जैसे हो जो हो, बट चाहिए, ठीक है। आपके और आपके पार्टनर के बीच ऐसी एनर्जी को मैं फील कर पा रही हूँ जहाँ आपके पार्टनर आपकी रिस्पेक्ट और आपको कहीं हद तक अपने आप से काफ़ी हाई लेवल का पर्सन समझ रहे हैं, चाहे प्रोफेशनल वाइज हो, आपका प्रोफेशन अलग हो सकता है इनसे, लाइक डॉक्टर हो सकते हो, इंजीनियर भी हो सकते हो, लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप भी हो सकता है आप दोनों के बीच में, और एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर भी मुझे चैनल हो रहा है कि कुछ लोगों का है जो ये रीडिंग देख रहे हैं, ठीक है। Eight of pentacles, queen of pentacles, eight of swords, eight of wands, ten of pentacles, three of pentacles, five of cups, the empress, यहाँ है मेरे पास king of swords, ace of pentacles and है मेरे पास सेवन ऑफ पेंटिकल्स। साइन बता दूं आपको पहले, Taurus, Virgo, Capricorn strong sign है, टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न, ठीक है। जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस भी है, कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस भी है एंड है हमारे पास एरीज, लियो, सैजिटेरियस, यानी कि सारे एलिमेंट्स हैं, सारे साइन अवेलेबल है हमारे पास। आपके पार्टनर, देखिए क्या है ना कि आप दोनों का जो रिश्ता है, आपके और आपके पार्टनर का, एक ऐसी एनर्जी को मैं देख पा रही हूँ जहाँ पे मुझे दिख रहा है कि आपके पार्टनर आपसे जुड़ना चाह रहे हैं, ठीक, लेकिन यहाँ पे प्रॉब्लम्स आती हुई दिख रही हैं। प्रॉब्लम्स क्या आ रही हैं? प्रॉब्लम्स आ रही हैं आप दोनों के बीच इतनी ज़्यादा इतनी ज़्यादा लाइफ में चीज़ें स्टक होते हुए दिख रही हैं।
मुझे दिखता है कि आपके और आपके पर्सन के बीच काफ़ी कुछ सिचुएशंस ऐसी आ गई हैं जहाँ पे काफ़ी तकलीफ़ वाली एनर्जी यहाँ पे ये पर्सन को फील होती हुई दिख रही है। काफ़ी तकलीफ़, काफ़ी दर्द, काफ़ी अकेलापन ये पर्सन को मैं फील करता हुआ देख पा रही हूँ। आपके पर्सन जो हैं कहीं ना कहीं इतना ज़्यादा मैं कहूँगी कि इतना ज़्यादा जो है प्रॉब्लम में है, इतना ज़्यादा प्रॉब्लम में कि ये पर्सन को बिल्कुल भी समझ में नहीं आ रहा है कि इनको, इनकी लाइफ में जो चीज़ें चलती हैं, इनकी लाइफ में जो आ, जो प्रॉब्लम चल रही है अभी फ़िलहाल, जिस तरीके से ये पर्सन अपने आप को अकेलापन फील कर रहे हैं, जिस तरीके से ये पर्सन अकेले हो गए हैं, इस अकेलेपन में इनका साथ कोई देने वाला नहीं है। क्योंकि जो भी अकेलापन है, जो भी तन्हाई है, जो भी दर्द है, इनका खुद का अपना किया हुआ है, ठीक है, इनका खुद का अपना किया हुआ है। यानी कि ये पर्सन का ऐसा है कि इन्होंने आगे बढ़ने से पहले काफ़ी कुछ सोचा है। आपके साथ आगे बढ़ने से पहले, अभी फ़िलहाल की मैं बात कर रही हूँ कि ये पर्सन सोच रहे हैं, ये पर्सन को फील हो रहा है क्या, इस पर्सन को फील हो रहा है कि मैंने कहीं ना कहीं हम दोनों की ज़िंदगी में प्रॉब्लम्स क्रिएट की हैं और ये प्रॉब्लम जो है हमारी हमेशा के लिए मैंने क्रिएट कर दी है। ये प्रॉब्लम एक टाइम के लिए होता है ना कि ख़त्म हो जाता है, तो वो ख़त्म होने वाली प्रॉब्लम मुझे नज़र नहीं आ रही है। मुझे ऐसा लगता है कि इस पर्सन ने आपके सामने बस कांटों का समंदर डाल दिया है और उन कांटों के समंदर में ही आपको चल के पार होना है। इस पर्सन को फील हो रहा है कि मैं, मुझे भी कांटे पे ही चलना है और उसको भी उसी पे चलना है, क्योंकि इन्होंने आपको क्या किया है, बीच मझदार में ले जाके छोड़ दिया, क्योंकि इनको लगा कि आपके साथ जो है बढ़ना एक रिस्क के समान है, आपके सामने आपके साथ बढ़ना इनके आ, हो सकता है कि फैमिली इनकी राज़ी ना हो, जिसकी वजह से ये पर्सन थोड़ा सा किसी और की बातों में आकर के इस पर्सन ने आपको डिच किया है। ये बात आप लोग ध्यान रखना, किसी और की बातों में ये पर्सन आए हुए हैं, किसी और की बातों में पूरी तरीके से आकर के इस पर्सन ने अपने आप को एकदम से ख़त्म कर लिया है, एकदम से अपने आप को स्टक कर लिया है, एकदम अपने आप को तन्हा तन्हा कर लिया है इस पर्सन ने।
मुझे ये पर्सन आते हुए दिख रहे हैं आपकी लाइफ में। ये पर्सन आपके लाइफ में एक जो होता है ना कि अपनी लाइफ को ये पर्सन काफ़ी ज़्यादा मुश्किलों से जी रहे हैं। एट की एनर्जी है, ट्रिपल एट है, जो कि मुझे बता रहा है कि काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स का सामना ये पर्सन कर रहे हैं लाइफ में। और अभी से नहीं, ये पर्सन का हो सकता है अगस्त मंथ आप लोगों के लिए सिग्निफिकेंट हो सकता है, ठीक है। अगस्त मंथ आप लोगों के लिए सिग्निफिकेंट हो सकता है। और मैं ये भी कहूँगी कि अगस्त के मंथ में देखो फाइनेंशियली यहाँ पे कुछ लोगों को काफ़ी ज़्यादा प्रॉफिट हुआ होगा, जो भी मेरे व्यूवर्स देख रहे हैं उनको या फिर उनके पार्टनर को, क्योंकि मुझे दिख रहा है कि यूनिवर्स की तरफ से आपके पार्टनर की लाइफ में जो स्ट्रगल चल रहा था ये फाइनेंस को लेकर के, तो वो कहीं ना कहीं थोड़ा सा ख़त्म हुआ है। और मुझे दिखता है कि आपके पर्सन इन्हीं सारी चीज़ों में ये परेशान होते रहे, होते रहे, होते रहे, अपने आप को करते रहे। मुझे ये भी दिख रहा है जैसे कि आपके पर्सन को अब जो है ना, आ, कहते हैं ना कि लाइफ में एक नया पड़ाव है ना, इस पर्सन को फील होता हुआ दिख रहा है। जैसे कि स्पिरिचुअलिटी की तरफ अब जो है ये पर्सन सोच रहे हैं कि मैं अपने आप को स्पिरिचुअलिटी की तरफ बढ़ाऊंगा तो आ, कुछ अपने माइंड को शांत कर पाऊँगा, अपने माइंड को प्रिपेयर कर पाऊँगा, अपने माइंड को सही तरीके से जो है ना बैलेंस कर पाऊँगा। आपके पर्सन की लाइफ बैलेंस नहीं है, यहाँ पे बैलेंस है ही नहीं। तो यहाँ पे दिख रहा है कि ये पर्सन जो है ना अपनी लाइफ को बैलेंस भी करना चाह रहे हैं, ये पर्सन सोच रहे हैं, ये पर्सन को फील हो रहा है कि बस बहुत हो गया, अपने आ, अपने फाइनेंसेस, अपने करियर की वजह से मैंने अपने पर्सन को भी जो है छोड़ दिया, मेरे रिलेशनशिप में कोई इम्प्रूवमेंट नहीं आ पाई। तो अब दिख रहा है कि ये पर्सन जो है ना अब आपके साथ अपनी लाइफ को एंजॉय करना चाह रहे हैं, लेकिन यहाँ पे ये किसी ना किसी तीसरे की बातों में आ जाते हैं आपके पर्सन। ये क्लियर है यहाँ पे कि ये किसी तीसरे की बातों में आ ही जाते हैं। कितना भी अपने आप को जो होता है ना कि अपने आप को आगे ले जाने की कोशिश करें, लेकिन ये पर्सन आगे नहीं ले जा पाते हैं, आगे नहीं कर पाते हैं ये पर्सन, ठीक। मुझे ये पर्सन का ये भी दिख रहा है कि काफ़ी ज़्यादा एक ऐसी एनर्जी को फील, एक ऐसी एनर्जी फील हो रही है कि आपके पर्सन एक, आप दोनों के बीच में एज गैप हो सकती है, एज गैप, ठीक है।
मुझे दिख रहा है कि ये पर्सन को अब जो है ना, देखो ये पर्सन पावरफुल पर्सन है, लेकिन अभी भी इनको जो है ना आपकी ज़रूरत है, आपकी ज़रूरत, आपके बगैर ये पर्सन नहीं आगे बढ़ना चाह रहे हैं या नहीं बढ़ सकते हैं। ये पर्सन काफ़ी कंट्रोलिंग है। देखो इनके अंदर इमोशंस काफ़ी भरे पड़े हैं, ठीक है, इनके अंदर काफ़ी ज़्यादा इमोशंस भरे पड़े हैं, लेकिन ये पर्सन अपने इमोशंस को भी काफ़ी कंट्रोल कर रहे हैं, अपने आप को कंट्रोल कर रहे हैं। ये पर्सन एक एडवाइज़र हो सकते हैं या फिर डॉक्टर भी हो सकते हैं ये पर्सन। आ, मुझे ये पर्सन एडवोकेट भी हो सकते हैं, लॉ से जुड़ा हुआ इनका कुछ आ, हो सकता है, ठीक है। बहुत ज़्यादा इनकी एनर्जी बता रही है कि ये पर्सन काफ़ी बेहतरीन सी एनर्जी में है, ये पर्सन काफ़ी अच्छे हैं, ठीक है। देखो रूड है ये पर्सन नो डाउट, बट ये पर्सन के अंदर एक जो होती है ना कि एनर्जी होती है कि अच्छा इंसान है, बुरा इंसान है, लेकिन ये पर्सन जो है ना बहुत अच्छे इंसान है। मैं ये देख पा रही हूँ कि ये पर्सन लॉजिकल ज़रूर है या कहें तो सिचुएशन को देख करके घबराते नहीं हैं, है ना, डिसिप्लिन के साथ चलते हैं, इनका अपना ही एक अलग रूल है। लेकिन इन सारी चीज़ों को देख करके आपके पर्सन जो है ना बहुत सारी चीज़ों को आ, समझते हुए ये पर्सन दिखाई दे रहे हैं। देखो ये पर्सन को करना है, देखो सबसे पहले तो इनका सपना था कि अपने आप को स्टेबल करना है, पैसे चाहिए लाइफ में, स्टेबल होना है तो पैसे चाहिए, पैसे आ गए इस पर्सन के पास, तो अब जो है ये पर्सन अपने आप को, है ना, अब ये पर्सन अपने आप को आपके सामने रखना चाहते हैं, आपके सामने आना चाहते हैं, ठीक है। हाँ, ये पर्सन का ये दिख रहा है कि थोड़ा सा रोमांस में थोड़ा सा कमी कर देते हैं, मतलब आपके साथ आ, जो एक रोमांटिक मोमेंट होता है उसको जी नहीं पाते हैं ये पर्सन, क्योंकि कहीं ना कहीं इनका ध्यान थोड़ा सा एक इनसिक्योर फील करते हैं ये पर्सन, और हमेशा जो है ना एकदम से आ, तैयार रहते हैं कि ठीक है मुझे ये चेंज, ये अगर मेरे सामने आया तो मैं ऐसे करूँगा वैसे करूँगा, ठीक है। मुझे दिख रहा है कि ये पर्सन जो है ना आपके कहीं ना कहीं अपने आप को अपने आप को प्यार में पड़ने से जो है ना ये डरते हुए दिखाई दे रहे हैं कि जैसे कि नहीं नहीं मुझे ज़्यादा उसके तरफ अट्रैक्ट नहीं होना चाहिए या मुझे ज़्यादा उसकी तरफ नहीं सोचना चाहिए, ऐसी फीलिंग्स मुझे नज़र आ रही हैं आपके पर्सन की। इसीलिए ये पर्सन इतना ज़्यादा उदास उदास है, इतना परेशान परेशान है। मुझे ये दिख रहा है जैसे कि जैसे कि आपके पर्सन की एनर्जी एकदम से आ, होता है ना कि कभी-कभी इंसान होता है कि टूट जाता है, तो ये पर्सन जो है ना टूटते हुए से मुझे दिख रहे हैं। ये पर्सन जो है ना कभी-कभी अपने आप को इतना ज़्यादा स्टक फील करने लगे हैं कि इनको समझ में ही नहीं आ रहा है। इनको लग रहा है कि अब जो है आप इनको रिजेक्ट कर दोगे। इनको रिजेक्शन का भी डर मुझे नज़र आ रहा है कि रिजेक्शन का भी डर है इनको। एक होता ना कि गिल्ट फील हो रहा है और मतलब अंदर ही अंदर से जो है ना इनको लग रहा है जैसे कि मैंने अपनी हाथ में कोहिनूर का हीरा था मेरे और उस मैंने कह कोहिनूर के हीरो को पहचाना नहीं, बस फेंक दिया पत्थर समझ करके। तो वो खोने का जो है ना डर इनको बहुत ज़्यादा, मतलब खोने का जो दर्द है, जो गिल्ट है, वो अंदर ही अंदर सता रहा है, ठीक है। तो ये आपके पर्सन की एनर्जी मुझे दिख रही है, काफ़ी ज़्यादा उदास है, काफ़ी ज़्यादा रोते हुए दिख रहे हैं, काफ़ी दर्द को फील करते हुए दिख रहे हैं, ठीक है। मुझे ये नज़र आ रहा है आपके पर्सन की एनर्जी के अनुसार से। तो ओवरऑल रीडिंग में मुझे यही दिख रहा है आपके कार्ड्स में। तो I hope reading आपके साथ resonate की होगी। resonate की है चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा। मिलेंगे हम अब, अब हम अगली रीडिंग में। तब तक हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और खुश रहिए। Bye bye.